आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, हमने अपने पिछले वीडियो में एक पाठ पढ़ा था जिसका शीर्षक था अवधपुरी में राम, और यह एक राम कथा है, मतलब कि इस पाठ में भगवान राम के बारे में हमें बताया गया है। और इस पाठ के लेखक मधुकर उपाध्याय जी हैं। मधुकर उपाध्याय जी ने इस पाठ में, इस पुस्तक में हमें भगवान राम के जन्म से लेकर उनका पूरा, उनके जीवन का पूरा वर्णन किया हुआ है। तो अभी तक हमने इस पाठ का पहला भाग पढ़ लिया है और पहले भाग में हमने पढ़ा था कि भगवान राम की जन्मस्थली अयोध्या पहले बहुत ज़्यादा धन दान से संपन्न थी। वहाँ के जितनी भी प्रजा थी वो बहुत सुख समृद्धि से वहाँ निवास करती थी। और जो राजा दशरथ थे वो उनके राज्य में भी किसी को किसी प्रकार का कोई कष्ट तकलीफ नहीं थी। चारों तरफ सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ ही थी। लेकिन राजा दशरथ को मन में एक बात थी कि राजा दशरथ की तीन रानियाँ थी, लेकिन उनके यहाँ कोई भी संतान नहीं थी। इसलिए राजा दशरथ अपने उत्तराधिकारी के, के लिए चिंतित रहते थे। और जब वे अपनी राज मुनि राजगुरु मतलब मुनि वशिष्ठ के पास गए तो उन्होंने उन्हें एक यज्ञ करने की सलाह दी और इस यज्ञ के परिणाम स्वरूप राजा दशरथ को चार पुत्र हुए। पहले पुत्र अपनी उनकी पहली रानी कौशल्या से भगवान राम का जन्म हुआ, उनकी दूसरी रानी सुमित्रा से शत्रुघ्न और लक्ष्मण का जन्म हुआ और उनकी तीसरी रानी कैकेयी से, से भरत का जन्म हुआ। और हमने देखा था कि किस तरह से ये चारों राजकुमार के आने से पूरी मथुरा में, में मथुरा में उल्लास और उमंग और हर्ष छा गया था। और जब ये राजकुमार बड़े हुए तो इन्हें गुरुकुल में शिक्षा दीक्षा के लिए भेज दिया गया। अब और लेखक ने हमें साथ ही साथ यही भी बताया था कि जो भगवान राम थे वो अपने पिता दशरथ के पुत्र के प्रिय थे, क्योंकि वो बड़े थे और उनमें मानवीय गुण थे, सहनशीलता, करुणा, ये भाव उनमें कूट कूट कर भरे हुए थे। तो चलिए अब हम इसका दूसरा भाग पढ़ते हैं। लेखक कहते हैं कि राजकुमार कुछ और बड़े हुए थे और अब जो चारों राजकुमार थे अब वो और भी ज़्यादा बड़े हो गए थे। विवाह के योग्य अब उनकी उम्र हो गई थी। नगर में चारों तरफ इसकी चर्चा होने लगी कि मतलब जो राजकुमार हैं राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, तो अब उनके विवाह की उम्र हो गई थी और पूरे अयोध्या नगर में चारों तरफ इसकी चर्चा होने लगी थी। महाराज दशरथ भी ऐसा ही चाहते थे अपनी संतानों के लिए सुयोग्य वधुएं। वधुओं का मतलब होता है बहू या दुल्हन। तो महाराज दशरथ भी चाहते थे कि अब उनके चारों पुत्र का विवाह हो जाए, इसलिए वो अपनी संतानों के लिए एक सुयोग्य बहू वधुएं चाहते थे। परिजनों में चर्चा पहले से हो रही थी और जिनका उनके जितने भी रिश्तेदार थे उन्होंने उनमें पहले से ही चर्चा होने लगी थी। फिर बाद में पुरोहितों, पुरोहितों का मतलब होता है पंडितों, तो बाद में पुरोहितों को भी इसमें शामिल कर लिया गया। अयोध्या का राजमहल, एक दिन ऐसी ही चर्चा चल रही थी और लेखक आगे बता रहे हैं कि अब जब चारों राजकुमार बड़े हो रहे थे तो अब उनके विवाह की चर्चाएँ होने लगी थी। तो अयोध्या के राजमहल में एक दिन ऐसे ही चर्चा चल रही थी। गहन मंत्रणा, तभी एक द्वारपाल घबराया हुआ अंदर आया और जब अयोध्या में भगवान राम और उनके भाइयों के विवाह की बातें चल रही थी, तभी एक द्वारपाल आया, अंदर घबराते हुए आया। द्वारपाल का मतलब जो वहाँ पर पहरेदारी करता था उस द्वारपाल कहेंगे। तो उसने सूचना दी कि महर्षि विश्वामित्र पधारे हैं। तो उसने सारे मंत्रियों और राजा दशरथ को सूचना दी कि सार कि महर्षि विश्वामित्र आए हुए हैं। महाराज दशरथ तत्काल अपना आसन छोड़कर खड़े हो गए। तत्काल का मतलब होता है तुरंत। तो अब जब महाराज दशरथ ने सुना कि महर्षि विश्वामित्र स्वयं उनके राज में, उनके उनके राजमहल में पधारे हैं, तो वह तुरंत अपना आसन छोड़कर खड़े हो गए और द्वार की ओर, बड़े द्वार का मतलब होता है दरवाजा, तो अब दरवाजा की ओर चले। महर्षि की अगवानी करने मतलब महर्षि जी का, महर्षि विश्वामित्र का स्वागत करने अब स्वयं महाराज दशरथ भी चले गए। उन्हें लेकर दरबार में आए और विश्वामित्र को ऊँचा आसन दिया। क्योंकि हमारे शास्त्रों में और हमारे पूर्वजों में हमारे जो ऋषि मुनि होते हैं उन्हें बहुत भी ऊँचा स्थान दिया गया है, उनको बहुत ज़्यादा मान सम्मान दिया जाता है। इसलिए महर्षि राजा दशरथ के यहाँ जब महर्षि विश्वामित्र आए तो राजा दशरथ स्वयं उनके स्वागत के लिए गए और उन्हें अपने महल में एक ऊँचा स्थान दिया। विश्वामित्र कभी स्वयं राजा थे और जो मुनि विश्वामित्र थे, एक वक्त था कि वे भी कभी राजा ही थे। बहुत बड़े बलशाली और शक्तिशाली राजा हुआ करते थे, लेकिन उन्होंने बाद में अपना राजपाट छोड़ दिया, मतलब उन्होंने बाद में अपना राज्य और सिंहासन छोड़ दिया और संन्यास ग्रहण कर लिया, जंगल चले गए। वहीं उन्होंने अपना आश्रम बनाया और उसे उन्होंने सिद्धाश्रम नाम दिया। और जो मुनि विश्वामित्र थे, तो लेखक बता रहे हैं कि एक वक्त था कि वे भी कभी राजा हुआ करते थे, वे बहुत बड़े और शक्तिशाली राजा थे, लेकिन बाद में उन्होंने अपने राज्य को त्याग दिया और संन्यास ग्रहण कर लिया। संन्यास ग्रहण कर लिया मतलब अब उन्होंने जंगल में जाकर अब वो भगवान की पूजा अर्चना करने लगे और वहाँ पर उन्होंने जंगल में एक आश्रम बनाया और उन्होंने अपने आश्रम को सिद्धाश्रम नाम दिया। महर्षि के स्वागत सत्कार के बाद दशरथ ने कहा, अब जो राजा, जो मुनि महर्षि महर्षि विश्वामित्र आए हुए थे, तो उनके स्वागत सत्कार के बाद राजा दशरथ ने उनसे कहा कि महर्षि आज्ञा दें, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ। आप आप अपने मन की बात कहिए, आपकी आज्ञा का पूरी तरह पालन होगा। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो हमारे ऋषि मुनि होते हैं उनको बहुत ही आदर सम्मान दिया जाता है। तो महर्षि विश्वामित्र के स्वागत के बाद दशरथ, राजा दशरथ ने उनसे कहा कि महर्षि आप आज्ञा दें, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ, आप अपने मन की बात कहिए, आपकी आज्ञा का पूरी तरह पालन होगा। तो अब महर्षि विश्वामित्र कहते हैं कि राजन, मैं जो मांगने जा रहा हूँ उसे देना आपके लिए कठिन होगा। और जब राजा दशरथ ने कहा कि आपकी आज्ञा का पूरी तरह पालन होगा, तो महर्षि विश्वामित्र कहते हैं कि राजन, मैं जो मांगने जा रहा हूँ उसे देना आपके लिए बहुत कठिन हो गया।
अब राजा दशरथ कहते हैं कि आप आज्ञा दीजिए महर्षि। मतलब ऋषि, आप आज्ञा तो दीजिए, मैं उसे पूरा करने के लिए तत्पर हूँ, बिल्कुल नहीं हिचकूँगा। तत्पर का मतलब होता है तैयार रहना। तो लेखक बता रहे हैं कि जब विश्वामित्र ने कहा कि मैं जो मांगने जा रहा हूँ उसे देना आपके लिए कठिन होगा तो राजा दशरथ कहते हैं कि आप आज्ञा दीजिए महर्षि, मैं उसे पूरा करने के लिए तैयार हूँ, बिल्कुल भी हिचकूँगा नहीं मतलब मैं अपने वचन से पीछे नहीं हटूँगा। तो राज, महर्षि विश्वामित्र कहते हैं कि मैं सिद्धि के लिए एक यज्ञ कर रहा हूँ, अनुष्ठान लगभग पूरा हो गया है, लेकिन दो राक्षस उसमें बाधा डाल रहे हैं। तो अब जो महर्षि विश्वामित्र जो राजा दशरथ के पास आए थे, वो अपनी परेशानी का बता, राजा दशरथ को बताते हुए कहते हैं कि मैं योग सिद्धि के लिए एक यज्ञ कर रहा हूँ और मेरा जो अनुष्ठान है वो लगभग पूरा हो रहा है, लेकिन जो दो राक्षस हैं वो उसमें बाधा डाल रहे हैं। बाधा का मतलब होता है रुकावट तो रुकावट डाल रहे हैं। मैं जानता हूँ कि उन राक्षसों को केवल एक ही व्यक्ति मार सकता है, वह राम है। और अब चूँकि महर्षि विश्वामित्र एक बहुत बड़े ज्ञानी और संत थे, इसलिए वो भगवान राम के गुणों को पहले ही पहचान चुके थे। इसीलिए उन्होंने राजा दशरथ से कहा कि मैं अपनी, मैं उन राक्षसों को केवल एक ही व्यक्ति मार सकता है, वो कि वह भगवा, वो, वह राम है। आप अपने ज्येष्ठ पुत्र को मुझे दे दें। ज्येष्ठ का मतलब होता है बड़े, तो जब आपके जो बड़े पुत्र हैं उन्हें आप मुझे दे दें ताकि मेरा यज्ञ पूरा हो सके। विश्वामित्र ने अपनी पूरी परेशानी राजा दशरथ को बताई और कहा कि आप अपने बड़े पुत्र को मुझे दे दें, वो जिससे कि मेरा यज्ञ पूरा हो जाए। दशरथ पर बिजली, दशरथ पर जैसे बिजली गिर पड़ी। अब राजा दशरथ, हमने अपने पहले भाग में पढ़ा था कि जो भगवान राम थे वो राजा दशरथ को अत्यधिक प्रिय थे। तो जब विश्वामित्र ने राजा बने, ने राजा दशरथ से राम को ले जाने की बात कही तो राजा दशरथ पर जैसे बिजली गिर पड़ी। वह अचकचा गए। उन्हें उम्मीद ही नहीं थी कि मुनिवर उनसे राम को मांग लेंगे। उनके ज्येष्ठ पुत्र मतलब उनके बड़े पुत्र, उनके सबसे प्रिय दशरथ अब चिंता में पड़ गए थे। तो जो राजा दशरथ थे अब वो घबरा गए थे। उन्हें यह उम्मीद नहीं थी कि जो महर्षि विश्वामित्र है वह उनसे उनके बड़े पुत्र मांग लेंगे। अब विश्वामित्र दशरथ की सुविधा को समझ कर रहे थे। अब जो मुनि महर्षि विश्वामित्र थे अब वो राजा दशरथ की दुविधा, उनकी परेशानी को समझ रहे थे। विश्वामित्र ने कहा कि मैं राम को केवल कुछ दिनों के लिए मांग रहा हूँ, यज्ञ दस दिन में संपन्न हो जाएगा। इसीलिए जब महर्षि विश्वामित्र ने देखा कि राजा दशरथ राम के जाने से दुखी हो रहे हैं तो उन्होंने कहा कि मैं राम को केवल कुछ दिनों के लिए मांग रहा हूँ, दस दिनों में मेरा यज्ञ संपन्न हो जाएगा। संपन्न का मतलब होता है पूरा होना, तो दस दिनों में मेरा यज्ञ पूरा हो जाएगा।
महाराज दशरथ अब दुखी हो गए थे। पुत्र वियोग की आशंका से कांप उठे। पुत्र वियोग का मतलब होता है अपने पुत्र से अलग होने का जो दुख, जो तकलीफ़ होती है तो जो अब वो अपने पुत्र वियोग की आशंका से कांप उठे। दरबार में सन्नाटा छा गया और जो पूरा राज दरबार था वहाँ पर सन्नाटा छा गया। दशरथ की दशा देखकर मंत्री चिंतित थे और वहाँ पर जितने भी मंत्रीगण उपस्थित थे, वे राजा दशरथ की दशा को देखकर अब चिंतित हो रहे थे, पर सारे लोग अभी भी चुप थे। महर्षि वशिष्ठ शांत थे और जो महर्षि वशिष्ठ थे, जो राजा दशरथ के राज के राजगुरु थे तो अब वो अभी भी शांत थे। इतने में दशरथ कांप कर बेहोश हो गए और अपने पुत्र वियोग में जो राजा दशरथ थे वो कांप कर अब बेहोश हो गए। होश आया तो उन्हें डर उन्हें डर ने फिर जकड़ लिया और जब उन्हें होश आया तो उन्हें पुत्र मोह ने उन्हें फिर से जकड़ लिया और फिर मूर्छित होकर दोबारा गिर पड़े। मूर्छित का मतलब होता है बेहोश होना तो वो बेहोश होकर दोबारा गिर पड़े, संज्ञा शून्य पड़े रहे। तो इस यहाँ पर हमने देखा है कि राजा दशरथ का अपने पुत्र के प्रति अत्यधिक प्रेम था, लेकिन जो महर्षि विश्वामित्र थे वो महर्षि थे और बहुत बड़े ज्ञानी थे, तो वो भगवान राम के गुणों को पहचान चुके थे, इसलिए उन्होंने राजा दशरथ से कहा कि मुझे मेरा यज्ञ संपन्न करने के लिए राम की ज़रूरत है। और इस बात को सुनकर जो राजा दशरथ थे वो चिंतित हो उठे थे। अब महर्षि विश्वामित्र का क्रोध बढ़ता जा रहा था और जब उन्होंने देखा कि महर्षि विश्वामित्र ने देखा कि राजा दशरथ अब अपने वचन से पीछे हट रहे हैं तो उनका क्रोध और भी बढ़ रहा था। दरबार सशंकित था। अब जो दरबार था वो सारे शंका में आ रहा था, किसी अनिष्ट की आशंका थी से। अनिष्ट का मतलब होता है बुरा होना, तो अब पूरा दरबार किसी बुरा होने की आशंका से घबरा रहे थे। वे कुछ समझ नहीं पा रहे थे। महर्षि और महाराज के बीच संवाद में कुछ बोलना उचित भी नहीं था। संवाद का मतलब होता है बातचीत, तो जो महर्षि मतलब महर्षि विश्वामित्र और, और राजा दशरथ के बीच बातचीत में कोई बोलना उचित नहीं समझता था। मुनि वशिष्ठ चुपचाप आकर महाराज दशरथ के पास खड़े हो गए और जो मुनि वशिष्ठ थे, जो राजा दशरथ के राजगुरु थे, तो वो आकर मुनि दशरथ के पास खड़े हो गए और थोड़ी देर बाद दशरथ उठे। दशरथ स्वयं को संभालते हुए उन्होंने महर्षि से विनती की, महामुनि, मेरा राम तो अभी सोलह वर्ष का भी नहीं हुआ है, वह राक्षसों से कैसे लड़ेगा? राक्षस मायावी है, वह उनका छल कपट कैसे समझेगा, उन्हें कैसे मारेगा? तो अब जो भगवान राम के जो पिता हैं राजा दशरथ, तो वो महर्षि विश्वामित्र से कहते हैं कि मेरा पुत्र तो अभी सिर्फ सोलह वर्ष का ही है। अब चूँकि भगवान राम के जो गुण थे वो राजा दशरथ को पता नहीं थे, उन्हें तो वह अपने बालक के समान ही लग रहे थे, लेकिन महर्षि विश्वामित्र और महर्षि वशिष्ठ रा, भगवान राम के गुणों को और उनके रूप को पहचान चुके थे। लेकिन जो राजा दशरथ अपने बालक से के मोह में।
थे और वो कह रहे थे महर्षि विश्वामित्र से कि मेरा बालक तो अभी सोलह वर्ष का भी नहीं हुआ है, वह इतने बड़े बड़े राक्षसों का विनाश कैसे करेगा? राक्षस तो मायावी है, मायावी का मतलब होता है उनके पास तो सारी शक्तियाँ हैं, वह उनका छल कपट कैसे समझेगा? मेरा पुत्र उन्हें कैसे मारेगा? इससे अच्छा तो यही होगा कि आप मेरी सेना ले जाएँ, मैं स्वयं आपके साथ चलूं, राक्षसों से युद्ध करूँ। तो जो राजा दशरथ हैं वो कहते हैं कि इससे अच्छा होगा कि आप मेरी पूरी सेना को ले जाएँ और मैं स्वयं मतलब मैं खुद आपके साथ चलूँगा और उन दोनों राक्षसों से मैं स्वयं युद्ध करूँगा। महर्षि विश्वामित्र ने कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं की। अब महर्षि विश्वामित्र जो थे उन्होंने राजा दशरथ की बात का कोई भी जवाब नहीं दिया। वे क्रोधित थे पर उसे व्यक्त नहीं कर रहे थे। जो महर्षि विश्वामित्र थे उन्हें मन ही मन राजा दशरथ की बातों पर क्रोध आ रहा था, लेकिन वह फिर भी चुप थे। उन्हें अपने यज्ञ के नियम याद थे। क्रोध करने से यज्ञ खंडित हो जाता है, अनुष्ठान अधूरा रह जाता है। अब महर्षि विश्वामित्र को क्रोध आ रहा था क्योंकि राजा दशरथ अपने वचन से पीछे हट रहे थे, लेकिन वो क्रोध नहीं कर पा रहे थे क्योंकि उन्हें वो जो यज्ञ कर रहे थे उस यज्ञ का नियम था कि उन्हें क्रोध नहीं करना है। अगर वो क्रोध करेंगे तो क्रोध करने से यज्ञ खंडित हो जाता है और उनका जो अनुष्ठान है वो अधूरा रह जाता है। सबसे पहले हम जानेंगे क्रोध का मतलब क्या होता है। तो क्रोध का मतलब होता है गुस्सा। गुस्सा करने से जो हम हमने देखा है कि हमारे बड़े कहते हैं कि हमें गुस्सा नहीं करना चाहिए। गुस्सा करने से हमारे हमारे स्वास्थ्य पर, हमारे मानसिक स्वास्थ्य पर हानि पहुंचती है। तो लेखक ने यही बताया है कि जो महर्षि विश्वामित्र थे उनका जो यज्ञ था तो उनका एक नियम था कि वह क्रोध मतलब गुस्सा नहीं कर सकते हैं। तो अब जो भगवान राम के जो पिता थे राजा दशरथ, वो कहते हैं कि मैं राम के बिना नहीं रह सकता महामुनि एक पल भी। अब राजा दशरथ उनके अपने पुत्र राम के वियोग को सहन नहीं कर पा रहे थे, तो वो कहते हैं कि मैं राम के बिना एक पल भी नहीं रह सकता। आप राम को छोड़कर जो चाहे मांग लें, उसे मत ले जाइए, मैं राम को नहीं दूंगा, बिल्कुल नहीं, वह मेरी बुढ़ापे की संतान है, मैं उससे बहुत प्रेम करता हूँ। अब जो राजा दशरथ थे वो महर्षि विश्वामित्र से कहते हैं कि मैं अपने पुत्र राम के बिना एक पल भी नहीं रह सकता। आप राम को छोड़कर कुछ भी मांग लीजिए, लेकिन मैं अपने पुत्र राम को नहीं दूंगा। वह मेरे बुढ़ापे की संतान है। मतलब राजा, हमने पढ़ा था अपने पहले वीडियो में कि जो राजा दशरथ थे उनके यहाँ उनकी उम्र बहुत अधिक हो गई थी, लेकिन उन्हें संतान सुख प्राप्त नहीं हो रहा था। तो बहुत उनको बहुत उम्र में मतलब बुढ़ापे में ही उनके यहाँ संतान हुई थी, तो इसीलिए वो अपने बड़े पुत्र राम को बहुत प्रेम करते थे। तो वो कहते हैं कि आप राम के बदले मेरा पूरा राज्य ले लीजिए, मेरी पूरी सेना ले ले लीजिए, लेकिन मैं राम को नहीं दूंगा। तो अब महर्षि का क्रोध भभक उठा। मतलब अब जो महर्षि विश्वामित्र थे उन्हें बहुत अधिक क्रोध आने लगा।
दरबार, मंत्रीगण और ऋषि मुनि सकते में आ गए। तो हमने अपने पहले शास्त्रों के हमारे जो ऋषि मुनि थे, उनका क्रोध बहुत ही तेज होता था। तो इसीलिए उनके क्रोध से सारे लोग डरते थे। अब दरबार में जितने भी मंत्रीगण और ऋषि मुनि उपस्थित थे, वे सभी अब घबरा रहे थे। आप रघुकुल की रीति तोड़ रहे हैं। राजन, अब जो महाराज, जो ऋषि वशिष्ठ, ऋषि विश्वामित्र थे, अब वो राजा दशरथ से कहते हैं कि आप रघुकुल की नीति तोड़ रहे हैं। क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जो राजा दशरथ थे वो रघुकुल के वंशज थे और उनका एक धर्म कर, उनका एक धर्म कर्तव्य था कि वो अपने वचन से पीछे नहीं हट सकते। लेकिन जब विश्वामित्र के राम को मांगने पर जब राजा दशरथ ने मना किया तो महर्षि विश्वामित्र कहते हैं कि आप रघुकुल की रीति से पीछे हट रहे हैं, राजन वचन देकर पीछे हट रहे हैं। यह बर्ताव कुल के विनाश का सूचक है और वह उनको समझाते हैं कि ये आपने वचन दिया था कि आप मैं जो भी मांगूँगा आप देंगे और अब आप पीछे हट रहे हैं। यह बर्ताव मतलब ये आपका यह बिहेवियर या बर्ताव हम आपके कुल के विनाश का सूचक है। आप जानते हैं कि मैं स्वयं दुष्ट राक्षसों का संहार कर सकता हूँ। संहार का मतलब होता है उनका विनाश। तो जो महर्षि विश्वामित्र थे वो राजा दशरथ से कहते हैं कि आप जानते हैं मैं स्वयं उन दुष्ट राक्षसों का संहार कर सकता हूँ, उन्हें मार सकता हूँ, लेकिन मैंने संन्यास ले लिया है। अगर आप राम को नहीं देंगे तो मैं यहाँ से खाली हाथ लौट जाऊँगा, लेकिन मैंने अब अपने बल से, अपने राज्य से संन्यास ले लिया है, इसलिए मैं अब उनका संहार नहीं कर सकता। अगर आप राम को नहीं देंगे तो मैं यहाँ से खाली हाथ लौट जाऊँगा। अब बात बिगड़ती देख मुनि वशिष्ठ आगे आए। अब जब मुनि वशिष्ठ ने देखा कि यहाँ पर बात बिगड़ रही है और महर्षि विश्वामित्र को अब क्रोध आने लगा, इसलिए वह आगे आए और बात को संभालते हुए उन्होंने महाराज दशरथ को समझाया राम की शक्ति के बारे में प्रतिज्ञा तोड़ने के संबंध में। और मुनि वशिष्ठ ने भग, ने भगवान उन राजा दशरथ को बताया कि आपकी राम की शक्ति, मतलब उन्होंने राम की जितनी भी गुण थे उनकी शक्ति के बारे में उनको परिचित करवाया और यह भी परिचित करवाया कि आप रघुकुल के नियम के खिलाफ नहीं जा सकते, मतलब हमारे यहाँ वचन प्रतिज्ञा तोड़ना कठिन गलत माना जाता है, तो आप अगर आपने प्रतिज्ञा ली है तो अब आप इसको तोड़ नहीं सकते। महर्षि विश्वामित्र के साथ रहने पर राजकुमार राम को होने वाले लाभ के बारे में बताया और साथ ही साथ महर्षि वशिष्ठ ने राजा दशरथ को महर्षि को बताया कि अगर राम राज महर्षि विश्वामित्र के साथ रहेंगे तो उन्हें बहुत सारा ज्ञान अर्जित होगा। तो अब वो, वो कहते हैं, महर्षि वशिष्ठ कहते हैं कि राजन आपको अपना वचन पूरा करना चाहिए, रघुकुल की रीति यही है, प्राण देकर भी आपके पूर्वजों ने वचन निभाया है। अब महर्षि वशिष्ठ वशिष्ठ राजा दशरथ को समझाते हैं कि राजन आपको अपना वचन पूरा करना चाहिए, हमारे कुल रघुकुल की यही रीति है, प्राण देकर भी हमारे जो भी पूर्वज थे उन्होंने अपने वचन को निभाया है, आप राम की चिंता ना करें, महर्षि के होते हुए उनका कोई बिगाड़ नहीं कर सकता और आप अपने पुत्र राम की चिंता ना करें, महर्षि विश्वामित्र के होते हुए उनका कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता।
अब महाराज दशरथ की चिंता कुछ कम हुई, पर मन अभी भी खिन्न था और महर्षि वशिष्ठ की बातों को सुनकर महाराज दशरथ की चिंता अब कुछ कम हो गई थी, पर मन अभी भी उनका कुछ दुखी था। पुत्र विछोह का दुख अभी सभी तर्कों पर भारी पड़ रहा था और अब जो राजा दशरथ थे उन्हें राम से दूर जाने का दुख सबसे ज़्यादा भारी लग रहा था, उन्हें अभी कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। अब गुरु वशिष्ठ ने कहा, महाराज, महर्षि विश्वामित्र सिद्ध पुरुष हैं, तपस्वी हैं, अनेक गुप्त विद्याओं के जानकार हैं, वह कुछ सोचकर ही यहाँ आए हैं। और जो महर्षि वशिष्ठ होते हैं वह राजा दशरथ को समझाते हैं कि जो महर्षि विश्वामित्र हैं वह बहुत बड़े सिद्ध पुरुष हैं, तपस्वी हैं और उन, उन्हें उनके पास बहुत अधिक ऐसी विद्याएँ हैं जिससे वो हर चीज़ को संभव कर सकते हैं और वह सोच समझकर ही यहाँ आए हैं। राम उनसे अनेक नई विद्याएँ सीख सकेंगे। आप राम को महर्षि विश्वामित्र के साथ जाने दें, राम को उन्हें सौंप दें। और महर्षि वशिष्ठ राजन से विनती करते हैं कि आप राम को महर्षि विश्वामित्र को सौंप दें, वह एक सिद्ध पुरुष हैं और बहुत बड़े ज्ञानी है, राम उनसे जाके बहुत कुछ शिक्षा दीक्षा अर्जित करेगा। अब दशरथ ने मुनि वशिष्ठ की बात दुखी मन से स्वीकार कर ली, लेकिन वह राम को अकेले नहीं भेजना चाहते थे। अब जो राजा दशरथ थे उन्होंने मुनि वशिष्ठ की बात को मान ली, लेकिन वह राम को अकेले नहीं भेजना चाहते थे, इसलिए उन्होंने विश्वामित्र से आग्रह किया, मतलब जो मुनि विश्वामित्र थे उनसे विनती की, कहा कि वे राम के साथ उनके छोटे भाई लक्ष्मण को भी ले जाएँ। महर्षि विश्वामित्र ने महाराज दशरथ का यह आग्रह स्वीकार कर लिया और राजा दशरथ ने महर्षि विश्वामित्र से कहा कि आप राम के साथ साथ मेरे पुत्र लक्ष्मण को भी ले जाएँ। और महर्षि जो विश्वामित्र थे उन्होंने राजा दशरथ की इस बात को स्वीकार कर लिया। राम और लक्ष्मण को तत्काल दरबार में बुलाया गया। महाराज दशरथ ने उन्हें अपने निर्णय की सूचना दे दी। निर्णय का मतलब होता है फैसला। तो अब राम और लक्ष्मण को तुरंत ही दरबार में बुलाया गया और महाराज दशरथ ने उन्हें अपने फैसले की सूचना दे दी कि दोनों भाइयों ने उन्हें सहर्ष स्वीकार कर लिया, सिर झुकाकर आदर सहित। तो हमने देखा है रामायण में कि हमारे जो भगवान राम थे वो अपने पिता का बहुत ज़्यादा आदर सम्मान करते थे और जो उनके तीन भाई थे वे अपने पिता और अपने बड़े भाई मतलब भगवान राम का भी बहुत आदर सम्मान करते थे, वह उनकी सारी बातें मानते थे। तो जब राजा दशरथ ने उन्हें राम और लक्ष्मण को महर्षि विश्वामित्र के साथ जाने के लिए कहा तो दोनों भाइयों ने उसे सहर्ष ही स्वीकार कर लिया, सिर झुकाकर और आदर सहित। जब इसकी सूचना माता कौशल्या को दी गई, बताया गया कि राम और लक्ष्मण वन जा रहे हैं महर्षि विश्वामित्र के साथ, तो नितांत गंभीर माहौल में स्वस्ति वचन हुआ। और जब इसकी सूचना माता कौशल्या को दी गई कि उनके पुत्र राम और लक्ष्मण वन जा रहे हैं महर्षि विश्वामित्र के साथ, तो वहाँ पर नितांत गंभीर माहौल बन गया। शंख ध्वनि उत्पन्न हुई, नगाड़े बजने लगे। महाराज दशरथ ने भावुक होकर दोनों पुत्रों का मस्तिष्क चूमकर उन्हें महर्षि को सौंप दिया और जो राजा दशरथ थे उन्होंने अपने दोनों पुत्रों को स्नेह प्रेम देकर उन्हें महर्षि विश्वामित्र को सौंप दिया। अब दोनों राजकुमार बिना विलंब किए, विलंब का मतलब होता है देरी, तो अब दोनों राजकुमार बिना देरी किए महर्षि विश्वामित्र के साथ चल पड़े।
बीहड़ और भयानक जंगलों की ओर। बीहड़ का मतलब होता है वीरान, जहाँ पर घने जंगल हो। तो बीहड़ और भयानक जंगलों की ओर। अब विश्वामित्र आगे आगे चल रहे थे और राम उनके पीछे पीछे, लक्ष्मण राम से दो कदम पीछे थे अपनी धनुष को संभालते हुए। पीठ पर तुरीन बांधे। तुरीन का मतलब होता है जहाँ पर राजा अपने ने अब जो धनुष होता था उनके बाणों को रखते थे और अपनी कमर में तलवार लटकाए हुए। तो लेखक ने बताया है कि जब राज को राजा दशरथ ने अपने दोनों पुत्रों को आज्ञा दी तो वो सहर्षि महर्षि विश्वामित्र के साथ जाने के लिए तैयार हो गए और अब वो दोनों बिना देरी किए महर्षि के साथ चल पड़े बीहड़ और भयानक जंगलों में। वहाँ पर महर्षि विश्वामित्र उनके आगे चल रहे थे और राम राम उनके पीछे और लक्ष्मण राम के पीछे चले जा रहे थे अपनी कमर में तलवार लटकाए हुए। तो इस पाठ के इस भाग में हमने देखा कि किस तरह से राजा दशरथ अपने पुत्र मोह में बंधे हुए थे और वह महर्षि विश्वामित्र के साथ भगवान राम को जाने की आज्ञा नहीं दे रहे थे। लेकिन जब महर्षि वशिष्ठ ने समझाया कि जो महर्षि विश्वामित्र है वो बहुत बड़े ज्ञानी और सिद्ध पुरुष हैं, राम को उनसे बहुत सारी शिक्षा और दीक्षा मिलेगी और राम का कुछ भी नहीं होगा। तो राजा दशरथ दुखी मन से राम, राम को महर्षि विश्वामित्र के साथ भेजने के लिए तैयार हो गए और उनका और उन्होंने और राम और लक्ष्मण दोनों महर्षि विश्वामित्र के साथ उनके वन जाने के लिए तैयार हो गए। हमारे यह पाठ यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।